मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गुरुवार को 38 अग्निशमन केंद्रों का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। इस दौरान उन्होंने 35 अग्निशमन वाहनों का फ्लैग ऑफ कर प्रदेश को सौंपा। इस मौके पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि हम सब जानते हैं कि संकट के समय अग्निशमन की भूमिका कितनी महत्वपूर्ण हो जाती है। इन्हीं सबको ध्यान में रखकर 1944 में प्रदेश के अग्निशमन विभाग का गठन हुआ। 1944 से 2017 तक तिहत्तर वर्षों में जितने 288 फायर स्टेशन स्थापित हुए, हम लोगों ने मात्र सात वर्ष में इकहत्तर नए फायर स्टेशन स्थापित किए। अग्निशमन से जुड़े कानून में व्याप कर रिफॉर्म किए। आज उसका परिणाम है कि अग्निशमन विभाग आज पूरी मुस्तैदी से कार्य कर रहा है। हमारी सरकार में लगभग 1400 करोड़ रुपए आधुनिकीकरण के लिए इस विभाग को उपलब्ध कराए गए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पिछले सात वर्षों में विभाग के आधुनिकीकरण के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए गए हैं। साथ ही समयबद्ध तरीके से विभाग में अधिकारियों की तैनाती भी की गई है। इसके परिणाम सभी के सामने हैं। पहले अक्सर उद्यमी एनओसी को लेकर शिकायतें करते थे, हमने उसमें कई बदलाव कर उसे सरल किया है। यही वजह है कि पिछले कुछ वर्षों में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में उत्तर प्रदेश की रैंकिंग में काफी सुधार हुआ। योगी ने कहा कि फायर टेंडर के रिस्पांस टाइम को कम से कम करने पर जोर होना चाहिए ताकि जन धन की हानि को कम से कम किया जा सके। पिछले कुछ वर्षों में इसमें काफी सुधार भी हुआ है। इन प्रयासों को आगे बढ़ाते हुए प्रदेशवासियों, निवेशकों और टूरिस्ट के विश्वास को और मजबूत करना है। इसी के तहत पहले चरण में जनपद स्तर और दूसरे चरण में तहसील स्तर पर एक से डेढ़ वर्ष में फायर स्टेशन स्थापित।